दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम के हेड कोच को लेकर काफी ज्यादा खबरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। दरअसल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद Ravi Shastri तो अपना कार्यकाल पूरा कर रहे हैं और उसके बाद टीम के हेड कोच बनाने को लेकर चार बड़े नाम सामने आए हैं, जिसमें से एक नाम ऐसा है जो शायद आपको भी हैरान कर देगा। तो चलिए बताते हैं पूरी खबर के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है भारतीय टीम का हेड कोच किस खिलाड़ी को बनाना चाहिए, नीचे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए महेंद्र सिंह धोनी को काट कर टीम का मेंटर बनाया गया है, जिसको लेकर फैंस का तो यही मानना है कि महेंद्र सिंह धोनी को ही भारतीय टीम का हेड कोच भी बना देना चाहिए। लेकिन आपको बता दें, मौजूदा समय में भारतीय टीम के हेड कोच Ravi Shastri हैं, जिनका कार्यकाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद पूरा हो जाएगा और उन्होंने इस जिम्मेदारी को निभाने से आप साफ इनकार कर दिया है, क्योंकि बोर्ड भी उनके साथ अब टीम की जिम्मेदारी आगे बढ़ाना नहीं चाहता। ऐसे में पहला नाम आता है महेंद्र सिंह धोनी, जो अपनी कप्तानी में भारतीय टीम को हर एक आईसीसी ट्रॉफी से सम्मानित करवा चुके हैं और फैंस भी यही चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी को ही भारतीय टीम का हेड कोच बना देना चाहिए। जबकि इसके बाद दूसरा नाम आ रहा था राहुल द्रविड़ का, जिन्होंने टीम के हेड कोच की जिम्मेदारी के रजिस्ट्रेशन के लिए साफ इनकार कर दिया। तो ऐसे में वीवीएस लक्ष्मण भारतीय टीम के अगले हेड कोच बन सकते हैं। बता दें, गांगुली ने लक्ष्मण से तैयारी करने के लिए कहा है। गांगुली ने कहा है, आप शायद इस पद के लिए बेहतर विकल्प हो सकते हैं। बता दें, इससे पहले वीवीएस लक्ष्मण सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के कोच रह चुके हैं और टीम को कई बार ऊंचाइयों पर पहुंचा चुके हैं। ऐसे में दोस्तों, तीन नंबर पर नाम आ रहा है अनिल कुंबले का। अनिल कुंबले Ravi Shastri से पहले भारतीय टीम के हेड कोच थे, लेकिन विराट कोहली से झड़प हो जाने के बाद कुंबले ने इस्तीफा देना ही बेहतर समझा था। लेकिन आपको बता दें, अब फिर एक बार अनिल कुंबले भारतीय टीम के हेड कोच बन सकते हैं और नए जोश के साथ वापसी करेंगे। और अब परिस्थिति पूरी तरह से अलग है, क्योंकि विराट कोहली और बोर्ड के बीच भी इतनी अच्छी बातचीत नहीं रही जो पहले थी। पहले हुए इस विवाद पर BCCI ने भी विराट कोहली का पक्ष लेते हुए कुंबले की झाड़ लगाई थी, जबकि अब विराट कोहली के सामने नई चुनौती होगी। इसके साथ ही दोस्तों, आपको बता दें, चौथा नाम आ रहा है महिला जयवर्धने का। महिला जयवर्धने मुंबई इंडियंस की टीम के हेड कोच रहे हैं और rohit sharma से उनका काफी अच्छा संबंध रहा है। अगर rohit sharma भारतीय टीम के कप्तान बनते हैं तो कहीं न कहीं उनका रुझान महिला जयवर्धने की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि महिला जयवर्धने न सिर्फ अच्छे बल्लेबाज में से एक थे, बल्कि उन्होंने जिस तरह से टीम को लीड किया वो अपने आप में किसी मिसाल से कम नहीं है। मुंबई इंडियंस सबसे ज्यादा आईपीएल खिताब जीतने वाली टीमों में से एक है। वैसे दोस्तों, इन चार विकल्पों को देखने के बाद आप सभी को क्या लगता है भारतीय टीम का हेड कोच किस खिलाड़ी को बनाना चाहिए? नीचे comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा और इस तरह की खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।